आचारिय जीतू सिंग, आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर, बात कर रहे हैं रक्षा बंदन के तेवार की बहुत ही प्यारा तेवार, भाई बहन के प्यार का तेवार, विश्वास का तेवार, एक ऐसा तेवार जो याद दिला जाता है आपके अपने रिष्टों के, कशिश क उस प्यार की, उस विश्वास की, एक ही घर के अंदर आप जन्ड में हैं और एक ही मता-पिता से आपने संस्कार लिया है, तो फिर वो तन्ना, फिर वो एक गैप आप भाई-बहन के रिष्टों में क्यों आ रहा है, थोड़ा सा हम पीछे चलते हैं और बात करते हैं अपनी सभ्याता की, अपनी संस्क्रिती की, क्यों भूलते जा रहे हैं हम अपनी सभ्याता और संस्क्रिती को, आज आप मार्केटों में जाते हैं, भाई के लिए राखी खरेते हैं, और एक चोटा सा पैकेट साथ में खरेते हैं, जिसमें चंदन, केसर, रोली, मोली, अक्षत, क्य तो हमारी पुर्वजों ने हमें सिखाई है लेकिन आज हम उस चीज को क्यों भूलते जारे हैं आज हम उस चीज को क्यों आभी एक बाहरी सब्व्यता का उन्मे दे रहे हैं जिससे हमारी ग्रहों को भी हम अपने शांत नहीं कर सकते हैं हम बात करें हैं इस बार की राक्य रक्षाबनाई कैसे बनाई है राकी अपने भाईया के लिए किस अंदाज से बनानी है और कौन सा सही तरेका अपनाना है वैदिग जीोटिशी वैदिग चीजों को बिल्कुल ना उंबले व्यदिक तरीके से आप राखी को बनाएं करना क्या है बता रही हूँ मैं सबसे पहले एक लाल रंका कलावा ले जी और एक लाल रंका छोटा सा टुकडा ले रिशमी कपड़ेगा उसके अंदर केसर, हल्दी, अक्षद, पीली सरसो रोली, मोली का एक टुकडा ये सारी चीज़े डालके उस धागे से इस कपड़े को अच्छे से बान ले और तयार करें अपने प्यारे से भाया के लिए रक्षा सुट्रा जानते हैं आपने इस छोटे से कपड़े के अंदर कितने सारे ग्रहों को शांत करने का तरीका डाला है आपके सारी ग्रह शांत होंगे आपके भाई के उपर किसी तरीके की कोई आच नहीं आ सकती अगर आप ये रक्षा सुट्र अपने भाई को अपने भाईया के कलाई के उपर सच से पहले बांदते हैं बांदिये इस राखी को और यादगार बनाईये इस आज के दिन को इस रक्षा बंदन को इस तेवहार को और प्यार को किसी भी तरीके की कोई भी दिवार कोई नफरत की दिवार किसी तरीके की कोई परेशानी आप दोनों के रिष्टे में आई ही नहीं सकती बहुत अच्छे से मनाई ये रक्षा बंदन का त्योहार, मेरी सभी को शुक्त कामना है